हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल marineworld में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Air Ticketing Staff kaise bane और इससे जुड़ी सारी जानकारी मैं आप लोगों को आज की इस वीडियो में दूंगा। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, बहुत से कैंडिडेट Air Ticketing Staff की जॉब पाने की ख्वाहिश रखते हैं, जिसके लिए वो काफ़ी मेहनत भी करते हैं, लेकिन इसकी पूरी जानकारी नहीं होने के कारण वो Air Ticketing Staff की जॉब पाने से वंचित रह जाते हैं। दोस्तों, वैसे तो आप सभी जानते होंगे कि एयर एयरपोर्ट सेक्टर में कई तरह की नौकरियां होती हैं और अलग-अलग पदों के हिसाब से काम भी अलग-अलग होता है, लेकिन आज के समय में देखा जाए तो कंपटीशन कुछ बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, जिसकी वजह से एयरपोर्ट सेक्टर में तो, नौकरी मिलना थोड़ा मुश्किल हो गया है। दोस्तों, अगर आप भी एयरपोर्ट सेक्टर में Air Ticketing Staff की जॉब पाना चाहते हैं तो आपको अच्छे से पढ़ाई करनी होगी, जिसमें आप डिप्लोमा कोर्स कर सकते हैं। और यदि आप Air Ticketing Staff की जॉब पाने के लिए जानकारी की तलाश कर रहे हैं तो आप इस वीडियो के माध्यम से आप जानकारी की तलाश कर सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Air Ticketing Staff kaise bane, Air Ticketing Staff Banne ke liye kya kare, इसके लिए क्या-क्या योग्यताएं हैं। साथ ही साथ इस, इस वीडियो में मैं आपको Air Ticketing Staff की सैलरी कितनी होती है और Air Ticketing Staff kaise bane, इन सभी बातों को आज की इस वीडियो में मैं डिटेल से बताऊंगा, इसीलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, एयरपोर्ट के काउंटर पर दो से चार रिप्रेजेंटेटिव बैठे होते हैं, वही Air Ticketing Staff होते हैं। दोस्तों, इन Air Ticketing Staff की रिक्रूटमेंट एयरपोर्ट और बैक ऑफिस में की जाती है। दोस्तों, जिनका काम एयरपोर्ट पर टिकट देना होता है। दोस्तों, वैसे तो अधिकतर लोग अपना टिकट पहले से ही बुक करा लेते हैं, इसीलिए एयरपोर्ट पर टिकटिंग स्टाफ बहुत कम देखने को मिलते हैं और इसके लिए बहुत कम वैकेंसीज होती हैं। लेकिन आपको बता दें कि एयरपोर्ट पर वही कैंडिडेट टिकट लेते हैं जिन्हें इमरजेंसी होती है। दोस्तों, इसके अलावा आपको बता दें कि नेशनल और इंटरनेशनल टूर और ट्रैवल एजेंसियां जिनका अपना बैक ऑफिस होता है, जैसे कि यात्रा, यात्रा dot com, make my trip dot com इत्यादि, इन इनमें Air Ticketing Staff की भर्ती होती है। दोस्तों, साथ ही साथ इसमें इंडिगो, स्पाइस जेट, गो एयर आदि कई एयरलाइंस भी हैं जिन जहां पर बैक ऑफिस ट्रैवलर्स को टिकट से जुड़ी सभी जानकारी मुहैया कराई जाती है। दोस्तों, आप अपना टिकट ऑनलाइन या फिर ट्रैवल एजेंसियों या फिर बैक ऑफिस में कॉल करके आप बुक कर सकते हैं। इतना ही नहीं, बैक ऑफिस में काम करने वाले एम्प्लॉयज़ की सहायता से अगर आपको टिकट से जुड़ी कोई समस्या है तो आप उसका समाधान आप पा सकते हैं। दोस्तों, यही कारण है कि एयरपोर्ट की तुलना में बैक ऑफिस में Air Ticketing Staff की वैकेंसीज अधिक होती हैं। दोस्तों, जो कैंडिडेट Air Ticketing Staff की जॉब पाना चाहते हैं, ऐसे कैंडिडेट के पास कुछ ज़रूरी योग्यताएं होनी चाहिए, यानी कि एलिजिबिलिटीज़ होनी चाहिए। तो इसके बाद ही Air Ticketing Staff की जॉब के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स जो Air Ticketing Staff की जॉब पाना चाहते हैं, उन कैंडिडेट को पहले किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से बारहवीं कक्षा पास करना चाहिए। दोस्तों, स्टूडेंट के बारहवीं कक्षा में कम से कम पचास से पचपन परसेंट मार्क्स होने चाहिए। दोस्तों, इस पोस्ट के लिए एयरलाइन टिकटिंग में छः महीने या एक साल का डिप्लोमा कोर्स भी स्टूडेंट किया हुआ होना चाहिए। दोस्तों, Air Ticketing Staff की के लिए अगर आपने ट्रैवल टूरिज्म मैनेजमेंट या हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट में डिप्लोमा कोर्स किया है तो भी आप Air Ticketing Staff के पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, एयर टिकटिंग में एंट्री के लिए मिनिमम एज अठारह साल से अधिक होनी चाहिए। और दोस्तों, इसके लिए, इस पोस्ट के लिए आपके पास इंग्लिश का अच्छा नॉलेज होना चाहिए और साथ ही साथ आपको अन्य फॉरेन लैंग्वेज का भी नॉलेज होना चाहिए। दोस्तों, आपको कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज होना चाहिए और टिकट से जुड़ी टर्म्स और कंडीशंस यानी कि नियम और शर्तें और नियमों के बारे के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। दोस्तों, आपकी अच्छी कम्युनिकेशन स्किल होनी चाहिए और बेहतरीन बात करने का हुनर होना चाहिए। दोस्तों, अगर आप Air Ticketing Staff बनना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से बारहवीं कक्षा अच्छे मार्क्स के साथ पास करनी होगी। उसके बाद आपको एयरलाइन टिकटिंग में छः महीने या एक साल का डिप्लोमा कोर्स करना होगा, या फिर आप ट्रैवल टूरिज्म मैनेजमेंट या हॉस्पिटैलिटी हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट में डिप्लोमा कोर्स कर सकते हैं। दोस्तों, जब Air Ticketing Staff में भर्ती के लिए नोटिफिकेशन निकलती है उस समय आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि समय समय पर Air Ticketing Staff की पोस्ट के लिए नेशनल और इंटरनेशनल टूर और ट्रैवल एजेंसीज या बैक ऑफिस में भर्ती की जाती है। दोस्तों, ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर Air Ticketing Staff की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अप्लाई करने के बाद आपको कॉल या मेल के माध्यम से बुलाया जाता है, जिसमें आपको कुछ टेस्ट और इंटरव्यू क्वालिफाई करना होता है। दोस्तों, अगर आप टेस्ट और इंटरव्यू सफलतापूर्वक आप क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपको Air Ticketing Staff के पोस्ट के लिए सिलेक्ट किया जाता है। दोस्तों, अब मैं आप लोगों को दुनिया भर के कुछ इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स और डोमेस्टिक एयरपोर्ट्स के नाम बता देता हूं, जहां पर आप Air Ticketing Staff की पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, ये एयरपोर्ट्स हैं Birsa Munda international airport, Indira Gandhi international airport, Netaji Subhash Chandra Bose international airport, sir Seewoosagur Ramgoolam airport, J B S Hartzog airport, D F Malan airport, King Abdul Aziz airport, Simon Bolivar international airport, Ministro Pistriani airport, Valletta airport, Kastrup airport, El Alto airport, Subang airport, Portela airport, Benissa airport, Jaffa airport, Changi airport, Jomo Kenyatta airport, Narita airport, Morelos airport इत्यादि बहुत सारे एयरपोर्ट्स हैं जहां पर आप Air Ticketing Staff की पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, Air Ticketing Staff की सैलरी की बात करें तो उनकी सैलरी अलग-अलग एयरलाइंस में राज्यों के अनुसार अलग-अलग हो सकती है। फिर भी एयरपोर्ट सेक्टर में Air Ticketing Staff की जॉब पाने वाले कैंडिडेट की एवरेज सैलरी पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार रुपये के करीब होती है और एक्सपीरियंस बढ़ने के साथ साथ इनकी सैलरी भी बढ़ती ही जाती है।
दोस्तों, अब मैं आप लोगों को Air Ticketing Staff बनने से रिलेटेड कैंडिडेट्स के द्वारा अधिकतर बार पूछे जाने वाले प्रश्नों को आप लोगों के साथ एक एक कर डिस्कस कर देता हूं। पहला प्रश्न है, Air Ticketing Staff किसे कहते हैं? तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि एयरपोर्ट के काउंटर पर दो से चार रिप्रेजेंटेटिव बैठे होते हैं, उन्हें Air Ticketing Staff कहा जाता है, जिनका काम एयरपोर्ट पर टिकट देना होता है। और दूसरा प्रश्न है, Air Ticketing Staff के लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटीज़ हैं, यानी कि क्या-क्या योग्यताएं हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि Air Ticketing Staff बनने के लिए कैंडिडेट को सबसे पहले किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से बारहवीं कक्षा कम से कम पचास से पचपन परसेंट मार्क्स के साथ पास किया हुआ होना चाहिए। उसके बाद एयरलाइन टिकटिंग में छः महीने से साल एक साल का डिप्लोमा कोर्स किया हुआ होना चाहिए। साथ ही साथ इन्हें अंग्रेजी का अच्छा नॉलेज होना चाहिए और साथ ही साथ फॉरेन लैंग्वेज का भी इन्हें नॉलेज होना चाहिए। और इनके लिए इस पोस्ट के लिए इनकी एज अठारह साल से अधिक होनी चाहिए, तभी आप Air Ticketing Staff के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, चौथा प्रश्न है, तीसरा प्रश्न है, Air Ticketing Staff की सैलरी कितनी होती है? तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि Air Ticketing Staff की एवरेज सैलरी पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार के आसपास होती है और जैसे जैसे इनका एक्सपीरियंस बढ़ता जाता है वैसे वैसे इनकी सैलरी भी बढ़ती जाती है। और चौथा प्रश्न है, Air Ticketing Staff की सिलेक्शन कैसे की जाती है? तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि Air Ticketing Staff बनने के लिए आपको कुछ टेस्ट और इंटरव्यू क्वालिफाई करना होता है। दोस्तों, अगर आप इस टेस्ट और इंटरव्यू को सफलतापूर्वक आप क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपको Air Ticketing Staff के पोस्ट पर सेलेक्ट किया जाता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि Air Ticketing Staff kaise bane और इसके बारे में मैंने आप लोगों को आज के इस वीडियो में डिटेल से बताया है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो अपने फ्रेंड के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।